घ्लाट प्रेंड्स आईए अध्वांस कॉंक्रित स्ट्चर में हम लोग रिटिरिन्ग वॉल टॉपिक स्टाट करते हैं यह जो टॉपिक है जो हम स्टाट कर रहा है यह उनिवर्शिटी पॉइंट-फीव से हम लोग स्टाट कर रहा है तो जो भी स्टुडेंट्स रट्मनु यह फिर और कोई भी उनिविशिटी में study कर रहे हैं तो आपको यह B.E. के exam के लिए बहुत important है यह retaining wall हम लोग R.T.M.U. के लिए 7th semester के लिए study कर रहे हैं तो आज यह start करता है सबसे पर अगर हम retaining wall की बात करें तो retaining wall एक ऐसी wall है जो soil को retain करता है it will retain the soil so retaining wall is used to retain the soil यह soil को retain करने में काम आता है यह soil को protect करने में काम आता है अब दो तरह की retaining wall होती है एक होती है cantilever retaining wall और एक होती है counter fort retaining wall the very first is cantilever and the another is counter fort retaining wall अब जो cantilever retaining wall होती है न हम generally use करते हैं 5-6 meter के height के लिए तो आपके सामने एक figure दिया हुआ है cantilever retaining wall का जिसमें आप देख सकते हैं कि इसके जो components है जो कि मैं depth में आगे में discuss करूँगा जैसे पहला component है stem stem मतलब यह जो wall है इसको हम stem बोलते है next wall के जो bottom में आपको दिया हुए एक base slab दिया हुए है वो base slab को दो हिससे में divide किया हुए एक है toe जो आप left side में देख सकते हैं और एक है heel जो आप right side में देख सकते हैं इसके बारे में मैं detail में आगे discuss करता हूँ कि यह क्या चीज होता है तो cantilever नाम कैसे पढ़ा है इसका क्योंकि इसका जो top end है जो cantilever का जो stem का top end है यह top end है एकदम free है मतलब यह cantilever की तरह behave करता है इसलिए उसका नाम पढ़ गया cantilever retaining wall ठीक है so cantilever retaining wall is a wall which behaves like a cantilever and it has stem stem मतलब wall it has base slab जिसके अंदर दो components है एक है toe एक है heel next एक wall होती है जिसका नाम है तो है counter fort reading wall counter fort मतलब एक तरह की fix wall है it is a type of fix wall आप देख सकते हैं जो इसका stem है उसको top से fix करने के लिए हम लोगों ने आपर counter forts लगाये हैं यह concrete structure है जिसमें counter fort क्या करता है counter fort उपर का जो stem है जो stem का जो उपर का हिस्सा है उसको deflect ना होने दे इसलिए हम लोग counter fort retaining wall प्रोवाइड करते हैं तो दो तरह के wall है cantilever counter fort cantilever में इसका जो top end है वो freely deflect कर सकता है counter fort में जो इसका top end है वो freely reflect नहीं कर सकता ठीक है तो इस particular वीडियो में यह chapter में मैं सरिफ cantilever retaining wall की बात करूँगा की cantilever retaining wall का design कैसे करते हैं इसके checks कैसे apply करते हैं और हर एक चीज का हम लोग design करने वाले हैं तो आईए इसको depth में पढ़ते हैं cantilever retaining wall को तो मैं पहले एक wall draw कर लेता हूँ आपके साब ने this is a cantilever retaining wall तो जैसे मैं आपको बताता की retaining wall क्या करता है retaining wall earth को retain करता है मतलब soil को एक side में रखने के लिए as a backfill हम लोग retaining wall concert करते हैं तो यहाँ पे आपकी backfill है backfill मतलब soil है मतलब यह आपे soil को रखने के लिए हमने wall का design किया है तो यह तो component है इसको हम बोलते है stem we call this as stem यह है पूरी की पूरी base slab यह जो bottom वाली है यह आपकी base slab है अब base slab का तो left वाला हिस्सा है मतलब यह वाला हिस्सा है यह इतना हिस्सा इसको हम बोलते है toe we call it as toe and यह जो हिस्सा है यहां से लेकर यहां तक के इसको बोलते है heel so cantilever retaining wall का जो base slab है उसके दो components एक है toe एक है heel next अब अगर हम बात करें so this was toe यह मानलो इसका ground level है this is the ground level so ground level से जितना आप नीचे excavate करते हो ना उसको बोलते है depth of the foundation ground level से जितना आप नीचे जाते हो ना जहां पर आपका base slab रखते हो आप तो उसको बोलते है depth of the foundation फिर हम लोग stem की बात करें तुँआ h stands for height of the stem h का मतलब होता है height of the stem और base slab की thickness कित्ती होती है वो होती है small t that is small t तो यह एक rough figure है आपके सामने cantilever retaining wall का अब इसका structural behavior कैसा होता है हम लोग वह बात करते है आजए देखते है इसका structural behavior कैसा है यह bend कैसा होता है हम लोग उठा मज़ते पहले now see यह जो backfill है यह backfill का weight vertically downward act करता है the weight of the soil will act vertically downward but यह soil क्या करती है यह soil एक horizontal pressure देती है इस wall को तो यह soil हम क्या करेंगे this soil will give some horizontal pressure P इस pressure का नाम होता है active earth pressure इसको हम बोलते है active earth pressure इस pressure की वज़े से आपकी जो retaining wall है ना वो कुछ इस तरीके से bend होती है यह आपका stem है due to this horizontal pressure the wall of the stem of the wall will bend in this fashion वो left की और bend होता है तो यह आपका stem है जो left की और bend हुआ अब मुझे आप बताईए आपका जो heel है heel के just उपर soil है यहाँ पर soil है तो soil का weight तो vertically downward कर रहा है तो आप थोड़ा सोच ही अपने mind में की heel कहा bend होगा heel के उपर soil rest कर रही है तो heel simple सी बात है it will bend in this fashion heel नीचे के और bend होता है all right जब heel नीचे bend हो रहा है तो आपका toe कहा bend होगा toe will bend vertically upward वो ऐसा bend होगा तो आप देख सकते हैं कि gaze का bending pattern है toe और heel का bending pattern है this is heel part ऐसा जो stem है वो left की और bend होगा क्योंकि active or pressure left की और जा रहा है जो heel है उसके पर soil बैठी है तो soil क्या करेंगी उसको नीचे के और bend करेंगी so heel will bend in downward direction but toe will bend in upward direction ठीक है यह simple size का bending phenomena है this is the bending phenomena all right अब यह figure आप properly draw करेंगे ठीक है आप दोगों एक बात बताएए आप लोग अगर मैं बोलता हूँ sagging sagging जब मैंने word बोल दिया sagging तो आपको sagging अपने mind में क्या visualize करना है एक ऐसी bend layer एक ऐसी bend layer को आपको mind में visualize करना है इसको बोलते है sagging ठीक है this is called as sagging अगर मैं बोलो hogging तो आपको hogging कुछ ऐसे visualize करना है hogging में ultra sag बना देना यह आपको mind में याद रखना है sagging मतलब डीचे के और bend होता है hogging मतलब उपर के और bend होता है तो आप में को यहाँ पर देखके बताईए तो पे कौन सा pattern हो रहा है heel पे कौन सा pattern हो रहा है मतलब कौन से तरह की bending हो रही है तो आप देख सकते हैं heel पे heel नीचे के और bend हो रहा है तो अगर heel ऐसा नीचे bend हो रहा है तो heel is subjected to what? heel is subjected to hogging bending moment heel प्यार है hogging bending moment अगर हम toe की बात करें तो toe उपर की और bend हो रहा है तो toe is subjected to sagging bending moment heel is subjected to hogging bending moment toe is subjected to sagging bending moment तो इस तरीके से just हमने अब तक ये discuss किया है कि आपका cantilever retaining wall किस तरीके से deflect हो रहा है आप देख सकते हैं heel is subjected to hogging toe is subjected to sagging and आपका जो stem है वो left की और bend हो रहा है so this was the introductory part of cantilever baselab इसके next video में मैं discuss करूँगा कि इसका design कैसे करते हैं इसका stem का design, इसके baselab का design और इस पर जो stability checks हैं वो कैसे apply करते हैं तो मिलते हैं next video में thank you so much कि उटैंगा क्यों में आपक पर आपक काचा है बढ़ेंगा विगो को का याएंगा लाश बड़ मैं मेर आपक लूजञें एहता हॉ Corn面 इसके kernel हैं याएं सकती हैं एह Brexit